तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल की एक चीज़ बताने वाला हूँ, आप बोल सकते हैं। मैं आज एक मोबाइल की Unboxing करने वाला हूँ जो कि अभी रिसेंटली कल ही के दिन रोल आउट किया गया था, जिसका नाम है Vivo T3 5G। जैसा कि आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, छोटा सा रिव्यू करने वाला हूँ या छोटा सा मैं Unboxing करने वाला हूँ। ये मैंने कल बुक किया था और आज मैंने इसको मॉर्निंग में पिक कर लिया था। क्या ये हैंडसेट है, कैसी इसकी फोटोज़ आ रही हैं, सब मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट है सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक भी फॉलो कर लेना। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर ये मैंने बुकिंग करा था कल के दिन और आज डिलीवर्ड भी हो चुका है। ट्वेंटी फोर आवर्स से भी पहले यहाँ पर डिलीवरी डिलीवरी दे दी गई है। दोस्तों ये वाला जो वेरिएंट मैंने मंगवाया है eight G B two two fifty six G B वाला वेरिएंट है, जिसका जो प्राइस है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, मतलब बाईस हज़ार रुपये का प्राइस है। और इसमें एस बी आई का कार्ड के थ्रू ये मुझे दो हज़ार का सस्ता पड़ा, मतलब बीस हज़ार रुपये का ये मोबाइल पड़ा है। और इसके अंदर आपको eight G B two fifty five G B की रैम मिलने वाली है और मीडिया का मीडिया टेक का सेवेंटी टू हंड्रेड का प्रोसेसर मिलने वाला है, जो कि इस रेंज में काफ़ी अच्छा है गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए भी और नॉर्मल परफॉर्मेंस के लिए। और आप देख सकते हैं यहाँ पर फर्स्ट इंप्रेशन इसका आ चुका है और जो कि काफ़ी अच्छा है। इसके जो ओवर रिव्यू देखे, जो नॉर्मल जो वीडियोस I हैं उसके हिसाब से तो बहुत अच्छा हैंडसेट है। फिफ्टी मेगा पिक्सल का यहाँ पर पीछे बैक कैमरा दिया है, बुके कैमरा भी दिया गया है और अच्छा खासा इसका इंप्रेशन है। तो फ़िलहाल इसको दे देते हैं, फ़िलहाल इनको एक बार रिसीव कर लेते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ। परफॉर्मेंस आप मतलब बैक साइड देख सकते हैं, बैक साइड कितना शानदार लग रहा है। ब्लू कलर में यहाँ पर मैंने मंगवाया है और ब्लू कलर में अच्छी खासी सेंड मिल रही है। अभी मैं धूप में खड़ा हूँ क्योंकि दिन का टाइम है, तो भी आप इसकी देख सकते हैं ब्राइटनेस कैसी है। एनब्राउन डिस्प्ले दिया हुआ है, सुपर एनब्राउन डिस्प्ले दिया गया है यहाँ पर। और फिलहाल अभी इसको ऑन कर लेते हैं। दोस्तों फाइनली यहाँ पर ये ऑन हो चुका है, आप देख सकते हैं ऑन होने के बाद फर्स्ट एक्सपीरियंस इसका काफ़ी अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा मैं इधर से उधर हो रहा हूँ क्योंकि जहाँ मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ वहाँ पर जो उसकी लाइट है डायरेक्टली उस पर पड़ रही है। साइड से आप देखेंगे नॉर्मल प्लास्टिक की फ्रेमिंग दी गई है, नीचे की तरफ आपको डब्ल्यू के डब्ल्यू स्पीकर्स दिए गए हैं और बैक्स में देखेंगे आपको एस ट्वेंटी थ्री जैसे यहाँ पर आपको कैमरेज दिए गए हैं, फोर ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थ्री है, फिफ्टी फाइव जैसे यहाँ पर कैमरेज का वो दिया गया एंगल। कैमरे की बात करें यहाँ पर फ्रंट में सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया और बैक्स में फिफ्टी मेगापिक्सल का यहाँ पर कैमरा दिया गया। और इसकी जो बुके क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी आ रही थी, जो कि मैं कुछ आपको एग्जांपल दिखाऊंगा फ़ोटोज़ के, जो कि मैंने इससे क्लिक किए थे और फ़ोटोज़ काफ़ी अच्छे आ रहे थे। यहाँ पर आप डुअल कैमरा को भी यूज़ कर पाएंगे। थोड़ा बहुत मैंने यहाँ पर इसका यूज़ करा, मीडिया टेक सेवेंटी टू हंड्रेड प्रोसेसर के साथ काफ़ी अच्छी इसकी परफॉर्मेंस थी। हार्डली यूज़ नहीं करा, नॉर्मल यूज़ करा क्योंकि नया नया तुरंत ही डिलीवर्ड हुआ था। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ ये यहाँ पर यहाँ पर आया है। इसके अंदर आपको एंड्रॉयड फोर्टीन का प्री प्री इंस्टॉल मिलता है, एट जी बी की इंटरनल रैम और आपको to fifty six G B का यहाँ पर एक्सटर्नल रोम मिलती है। और यहाँ पर आप एट जी बी की इस एक्सटेंड भी कर सकते हैं वर्चुअल रैम को।
यहाँ पर आपको फनटच का ओएस मिलता है जो कि वीवो का खुद का है, और यहाँ पर कुछ पर्सनल हेड पर्सनल आपको इसके अंदर फीचर्स मिलते हैं जो कि फनटच ओएस के साथ मिलते हैं। अब बात कर लें यहाँ पर मेन कैमरे की, तो कैमरे परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी थी यहाँ पर, जो नॉर्मल मुझे लगी क्योंकि मैंने कैमरा यूज़ करा, बहुत शानदार फ़ोटोज़ लगी, जिसके कुछ स्क्रीनशॉट्स या कुछ फ़ोटोज़ मैं आपको अभी लगा के दिखाऊंगा, तो आप देख सकते हैं बैक साइड के और फ्रंट के दोनों की मैंने फ़ोटोज़ ली, दोनों से काफ़ी अच्छी यहाँ पर फ़ोटोज़ को एक्सपीरियंस मिला। और फर्स्ट एक्सपीरियंस मेरा, क्योंकि वीवो का मैं बहुत कम ही यूज़ करता हूँ, पर वीवो का फर्स्ट एक्सपीरियंस मुझे काफ़ी अच्छा लगा।
दोस्तों इसके अंदर आपको 44 वॉट्स का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिलता है ताकि आप अच्छे से और फास्ट चार्जिंग अपने मोबाइल को कर सकें। यही अपडेट था, ये मतलब यही Unboxing थी वीवो T3 की। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई। Thank you so much.
दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और आपको लगता है कुछ कमी मेरी वीडियो में तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। सबसे ज़रूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो कर लेना। तो thank you.